नमस्कार, मेरा नाम है शिवम दुबे और आप सब chetna manch देख रहे हैं। श्रीलंका के ऑलराउंडर ANGELO MATHEWS ने WORLDCUP 2023 के मुकाबले में सोमवार को उन्हें टाइम आउट करवाने के लिए साकिब अल हसन, जो कि बांग्लादेश के हैं, और बांग्लादेश की अपील को बेहद शर्मनाक करार दिया गया, जबकि विरोधी टीम के कप्तान ने कहा कि उन्हें इसका कोई मलाल नहीं है क्योंकि यह नियमों के अनुसार है। जी हां, आपको बता दें कि मैथ्यूज अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में टाइम आउट होने वाले पहले बल्लेबाज बन गए। मैथ्यूज जैसे ही क्रीज पर पहुंचे और हेलमेट लगाने लगे तो उसका स्ट्रैप टूट गया। उन्होंने ड्रेसिंग रूम से दूसरा हेलमेट लाने का इशारा किया, लेकिन थोड़ा समय लग गया। इस बीच साकिब ने मैथ्यूज के खिलाफ टाइम आउट की अपील की और अंपायर, जिनका नाम है माराइस इराइसमस, ने उन्हें आउट करार दे दिया। आपको बता दें कि बांग्लादेश की यह हरकत बेहद शर्मनाक बताई जा रही है खेल भावना के दृष्टिकोण से, और उन्हें नहीं लगता कि कोई और टीम ऐसा कर सकती है। मैथ्यूज ने मैच के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, मैं आज से पहले साकिब और बांग्लादेश का काफ़ी सम्मान करता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। मैं कोई समय बर्बाद नहीं कर रहा था। सभी देख सकते हैं कि मैं क्रीज पर था, लेकिन मेरे हेलमेट का स्ट्रैप टूट गया। यह सीधा सा साजो सामान के खराब होने का मामला है। साकिब और बांग्लादेश की हरकत बेहद शर्मनाक है खेल भावना के दृष्टिकोण से। अगर वे इस तरह का क्रिकेट खेलना चाहते हैं तो यह बेहद शर्मनाक है। मुझे नहीं लगता कि कोई और टीम ऐसा कर सकती है। मैंने उनसे अपील की कि अपना अपील जो है वो वापस ले लें, लेकिन उन्होंने ऐसा करने से इनकार कर दिया। श्रीलंका के इस ऑलराउंडर ने साथ ही कहा कि उनकी टीम के पास वीडियो साक्ष्य हैं कि वह समय पर क्रीज पर पहुंचे, पहुंच गए थे और अंपायर को उन्हें आउट देने से पहले तकनीकी की मदद लेनी चाहिए थी। उन्होंने कहा, हमारे पास वीडियो साक्ष्य है कि मैं समय पर क्रीज पर पहुंच गया था। जब मैं क्रीज पर पहुंचा तब भी मेरे पास 5 सेकंड बचे थे। अगर इसके बाद मेरे हेलमेट में समस्या आ गई तो मैं क्या कर सकता हूं? यह खिलाड़ी की सुरक्षा का सवाल है। अगर विकेट कीपर हेलमेट लगाए बिना स्पिनर के खिलाफ विकेट कीपिंग नहीं कर सकता तो फिर मैं गेंदबाज का सामना कैसे कर सकता हूं? अंपायर को मुझे आउट देने से पहले तकनीक का सहारा लेना चाहिए था। अगर तकनीक उपलब्ध है तो इसका इस्तेमाल होना चाहिए। जी हां, आपको बता दें कि मैच के बाद श्रीलंका के खिलाड़ियों के बांग्लादेश के खिलाड़ियों के साथ हाथ नहीं मिलाने पर मैथ्यूज ने कहा कि अगर कोई टीम उनका सम्मान नहीं करती तो फिर वो कैसे उनका सम्मान कर सकते हैं। मैथ्यूज आगे कहते हैं, अगर कोई टीम हमारा सम्मान नहीं कर रही है तो फिर हम भी उसका सम्मान नहीं करेंगे। इस बीच बांग्लादेश के कप्तान शाकिब ने कहा कि उन्हें अपने फैसले का कोई मलाल नहीं है, क्योंकि जो भी मैंने किया वो सब नियमों के अनुसार किया है।
आपको बता दें, साकिब आगे कहते हैं कि जब खेल रुका हुआ था तो एक फील्डर ने मुझे आकर कहा कि हमें अंपायर से अपील करनी चाहिए क्योंकि काफ़ी समय हो गया है। हमने ऐसा किया और अंपायर ने उसे आउट दे दिया। मैं उसे अंडर 19 के दिनों से जानता हूँ। वह मेरे पास आया और अपील वापस लेने को कहा। मैंने उसे कहा कि मैं आपकी स्थिति को समझता हूँ, यह दुर्भाग्यशाली है लेकिन नियमों के अनुसार है। खेल भावना से जुड़े सवाल पर साकिब ने कहा कि अगर ऐसा है तो आईसीसी को नियम बदल देना चाहिए। उन्होंने कहा अगर ऐसा है तो आईसीसी को इस पर गौर करना चाहिए और नियमों में बदलाव करना चाहिए। जी हाँ, आपको बता दें कि कल से जब ये Angelo Mathews का ये मैथ्यूज़ का ये मामला घटा है, तब से तमाम जो क्रिकेट के इंजीनियर हैं, क्रिकेट के गणितज्ञ हैं, क्रिकेट के राजनीतिज्ञ हैं, एक तरीके से कह लीजिए, जो जानते हैं क्रिकेट को बखूबी समझते हैं, कोई बांग्लादेश को सही ठहरा रहा है तो कोई श्रीलंका को। खेल भावना की दृष्टि से देखा जाए तो श्रीलंका सही है और बाकी तकनीकी देखा जाए, अगर नियमों के अनुसार देखा जाए तो बांग्लादेश सही है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि क्रिकेट में खेल भावना का ज़्यादा महत्व दिया जाता है। कई बार आपने देखा होगा कि निन्यानवे पे खेलता हुआ खिलाड़ी को विपक्षी टीम भी 100 रन पे कभी-कभी रन आउट होता भी है तो उसे लेट थ्रो किया जाता है ताकि उसका 100 रन बन जाए और उसकी खुशी दोगुनी हो जाए, वो उनकी खुशी में दूसरी टीम भी सम्मिलित होती है। विराट कोहली के उनचासवें शतक के बाद विपक्षी टीम भी उनके पास आती है और हाथ मिलाती है। इससे यही जाहिर होता है कि खेल भावना बनी रहनी चाहिए। लेकिन आपको बता दें कि बांग्लादेश इसके बाद से ट्रोल हो रहा है कि इस तरीके से Angelo Mathews को बिना बॉल खेले, बिना कुछ किए, पूरे इतिहास में, क्रिकेट इतिहास में आज तक ऐसा नहीं हुआ था जो Angelo Mathews के साथ हुआ। शायद इसीलिए Angelo Mathews नाराज भी हैं। हालांकि कुछ दिन पहले विराट कोहली के उनचासवें शतक पर Angelo Mathews से पूछा गया था कि विराट कोहली को शुभकामनाएं देंगे कि नहीं देंगे, उनचास शतक हो गया उनका, तो उन्होंने कहा हम क्यों देंगे। इसका मतलब है कि खेल भावना के दृष्टिकोण की जब बात आती है तो खेल भावना के दृष्टिकोण से वैसे शब्द इन्हें भी सोचने चाहिए, सोचकर बोलना चाहिए कि इतने बड़े खिलाड़ी को अगर आप थोड़ी सी प्रोत्साहन दे देते हैं या बधाई दे देते हैं तो आप छोटे नहीं हो जाते हैं। खेल भावना के दृष्टिकोण से इन्हें भी देखना चाहिए। हालांकि पूरा मामला ये है, सही गलत मैं इसमें नहीं जाऊंगा। आप सब अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा कि कल जो कुछ भी हुआ वो खेल भावना से या क्रिकेट आईसीसी नियमों के मुताबिक हुआ, या आप पर मैं छोड़ता हूं। फिलहाल अभी के लिए मैं इजाज़त लेना चाहूँगा। आप सब अपना बहुत ख्याल रखिए, देखते रहिए Chetna manch. धन्यवाद।